आज की इस वीडियो में बात करेंगे बी सेकेंड सेमेस्टर के Economics यानी कि arth shastra के एमसीक्यू टाइप के most important question and answer के बारे में। तो जिन जिन भी यूनिवर्सिटी में परीक्षाएँ arth shastra की लगी हुई हैं और वो बी 2nd semester के स्टूडेंट हैं, परीक्षाएँ एमसीक्यू बेस पे यानी कि ऑब्जेक्टिव बहुविकल्प पे होने वाली हैं, तो उनको वीडियो जरूर देखनी चाहिए, काफ़ी हेल्प मिलेगी। और ये आपका अपना ही चैनल success2u है। तो चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन की ओर। तो आज की इस वीडियो का जो पहला प्रश्न है कि राष्ट्रीय ऋण यानी कि नेशनल जो लोन है इस पर देय ब्याज है सम्मिलित होता है, यानी कि जो आप लोग राष्ट्रीय लोन लेते हैं उसमें कितने प्रतिशत ब्याज मतलब कि या फिर बोल सकते हैं जो ब्याज देय सम्मिलित होता है, ठीक है, कित मतलब कि सम्मिलित होता है, उसमें क्या सम्मिलित होता है ये आपको बताना है, ठीक है। तो उसमें व्यक्तिगत आय यानी कि जो व्यक्तिगत इनकम होती है वो सम्मिलित होती है, इसी नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि राष्ट्रीय आय समिति की नियुक्त कब हुई, किस सन में हुई, ये आपको बताना महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है। इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उन्नीस सौ उनचास में हुई है। अगला प्रश्न है कि एनडीपी को प्राप्त करने के लिए जीडीपी में किसको घटाया जा सकता है? तो एनडीपी को प्राप्त करने के लिए जीडीपी जीडीपी में से जिसको घटाया जाता है वो है अप्रत्यक्ष कर, सही जवाब भी होगा, ध्यान रखेंगे। अगला है कि जी जीएनपी और जीडीपी में क्या अंतर है, तो ये भी प्रमुख प्रश्न है, तो ध्यान रखेंगे। जीएनपी और जीडीपी में अंतर है विदेशों से शुद्ध साधन आय का, यही सही जवाब होगा, डी नंबर सही जवाब होगा, ठीक है, विदेशों से शुद्ध साधन आय का डी नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि यदि उपभोग की सीमांत प्रवृत्ति 0.6 हो तो गुणक का मान होगा कितना, ठीक है, तो ध्यान रखेंगे इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर 2.5, यानी कि सी नंबर सही जवाब होगा, ध्यान रखेंगे, ठीक है। प्रश्न है कि यदि सी पी इक्वल निजी उपभोग व्यय बराबर क्या होगा, तो इसमें से सही जवाब जो हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, ध्यान रखेंगे। हालाँकि क्वेश्चन आने की कम उम्मीद है तो आप लोग ध्यान दे दीजिए, ए नंबर सही जवाब होगा। अगला कि मुद्रा वह धुरी है जिसके चारों ओर यानी कि रुपया जो होता है वह धुरी है जिसके चारों ओर arth shastra चक्कर लगाता है, ये विचार कौन से विद्वान का है? तो ये विचार प्रमुख विद्वान मार्शल, ठीक है, मार्शल का है, ए नंबर सही जवाब। अगला कि मुद्रा से लाभ है, तो मुद्रा से लाभ है ध्यान रखेंगे वो मूल्य निर्धारण के आधार से भी है, पूंजी निर्धारण से भी है, उपभोक्ताओं की सार्वभौमिकता से भी है, इसलिए सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त में से सभी, ध्यान रखेंगे। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन मुद्रा का दोष है, तो इन ऑप्शनों में से जो मुद्रा का दोष है ध्यान रखेंगे, प्रमुख प्रश्न है एग्जाम के लिए। तो मुद्रा का जो दोष है वो है भ्रष्टाचार का भय, श्रमिकों का शोषण, चक्रीय परिवर्तन, इसलिए सही जवाब इसका हो जाएगा डी नंबर, उपयुक्त में से सभी, क्योंकि ये सभी प्रमुख दोष है मुद्रा के, इसलिए डी होगा सही, क्योंकि ये सारे हैं, ठीक है, सही। अगला प्रश्न है कि मुद्रा का दोष कौन सा नहीं है, एक है एक इसमें से, तो इनमें से एक मुद्रा का जो दोष नहीं है वो है अपूर्व प्रतियोगिता, सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ध्यान रखेंगे, प्रमुख प्रश्न ये भी है। अगला है कि समाजवादी अर्थव्यवस्था में कीमत तंत्र का तत्व कौन सा है, तो समाजवादी अर्थव्यवस्था में केंद्रीय यानी कि सेंट्रल जो प्रॉब्लम्स है वो कौन सी है, सही जवाब इसका हो जाएगा उत्पादन क्या है, ये भी समस्या है, ठीक है, आ, और उत्पादन कैसे किया जाए ये भी है, उत्पादन किसके लिए किया जाए ये भी है, तो ये सभी समाजवादी अर्थव्यवस्था की केंद्रीय समस्या है, इसलिए सही जवाब हो जाएगा डी नंबर, उपयुक्त में से सभी सही जवाब होगा, ठीक है।
अगला प्रश्न प्रस्तुत है, ध्यान से सुन लीजिएगा। हाँ, अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि उत्पादन किसके लिए किया जाए, इस समस्या का समाधान कौन करता है। तो उत्पादन यानी कि किसी चीज़ का उत्पादन या फिर किसी चीज़ को बनाना, ठीक है, इस समस्या का समाधान कौन करता है आपको बताना है। तो सही जवाब इसका हो जाएगा, ध्यान रखेंगे, राज्य, ये निर्धारण करता है राज्य, ये नंबर सही जवाब। अगला है कि समाजवादी व्यवस्था में सभी संसाधनों पर विकास स्वामित्व रहता है किसका? तो ध्यान रखेंगे उस पर रहता है स्वामित्व जो होता है वो सरकार होता है। सही जवाब इसका सी होगा, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत है कि संसाधनों का आवंटन कौन करता है? तो संसाधनों का जो आवंटन है वो करता है केंद्रीय प्राधिकरण। सही जवाब भी होगा, प्रमुख प्रश्न है, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि निम्नलिखित में से कौन सा मुद्रा में व्यक्त किए जाते हैं, मतलब कौन सा इनमें से ऑप्शन है जो मुद्रा में व्यक्त किए जाते हैं और पूंजी संचय में सहायक होते हैं। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, डी नंबर, क्योंकि पन्य, ठीक है, पन्यावर्त कर यानी कि जो टैक्स होता है प्लस सार्वजनिक उद्यम के योजना वृद्ध जो लाभ होता है, परिशोधन कोर्ट, ये सभी जो हैं वो मुद्रा में व्यक्त किए जाते हैं और पूंजी संचय में सहायक होते हैं। ये तीनों के तीनों, इसलिए सही जवाब डी होगा, उपयुक्त में से सभी। अगला कि समाजवादी अर्थव्यवस्था में क्या होता है, तो ध्यान रखेंगे समाजवादी अर्थव्यवस्था में इन ऑप्शनों में से होता है विदेशी व्यापार होता है, मुद्रा का चक्रीय प्रवाह होता है, पूंजी संचय होता है, ये सभी चीज़ें होती हैं समाजवादी अर्थव्यवस्था में, इसलिए सही जवाब डी होगा, उपयुक्त में से सभी। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि मुद्रा अध्ययन तक ही सीमित नहीं बल्कि संपूर्ण समाविष्ट भावात्मक अर्थशास्त्र का अध्ययन है, ये कथन जो है कौन से विद्वान ने कहा है? तो इस प्रमुख विद्वान का नाम है, ध्यान से सुन लीजिएगा, काफ़ी हेल्पफुल प्रश्न है। इस विद्वान का नाम है प्रोफेसर केन्स। सही जवाब हो जाएगा सी नंबर। अगला कि यह विचार यानी कि सामाजिक अर्थव्यवस्था सदैव एक मै मौद्रिक अर्थव्यवस्था रही है और संभवतः ऐसी ही रहेगी, ये बात कौन से विद्वान ने कही है, फिर कौन से विद्वान का विचार है? तो ये है जे एन हैन का विचार, सही जवाब ए होगा, ध्यान रखेंगे। अगला एक निम्नलिखित में से कौन उत्पादन का साधन नहीं है? तो इन ऑप्शनों में से जो उत्पादन का साधन नहीं वो चक्र है, बाकी सभी चीज़ों से किसी न किसी चीज़ की उत्पादन किया जाता है, चाहे श्रम हो उससे काम करके आप पैसा कमाते हैं, भूमि से आप लोग जानते हैं उसे उगाया जाता है, पूंजी से पूंजी बनाता है, ठीक है, जिसमें सही जवाब डी होगा क्योंकि ये उत्पादन का साधन नहीं, कौन, डी चक्र। अगला क्वेश्चन है कि लाभ है कौन सा इन ऑप्शन में से, तो ध्यान रखेंगे जो लाभ है वो पर व्यय और प्राप्तियों का अंतर है। सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ध्यान रखेंगे, प्रमुख प्रश्न है। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि पूंजी अर्थव्यवस्था में मुद्रा का कार्य क्या है, तो ध्यान रखेंगे पूंजी अर्थव्यवस्था में जो मुद्रा का कार्य होता है वो होता है पूंजीवाद अर्थव्यवस्था में मुद्रा और कीमत तंत्र प्लस उपभोक्ता के लिए प्लस पूंजी निर्माण का साधन, क्योंकि ये सभी पूंजीवाद अर्थव्यवस्था में मुद्रा के कार्य हैं, इसलिए ये तीनों सही हैं, इसलिए सही जवाब डी होगा, ध्यान रखेंगे। उपर्युक्त में से सभी या फिर इनमें से सभी। वीडियो को पूरा देखते रहिएगा, मैं आपको एक ज़बरदस्त ट्रिक भी बताऊंगा कि वो ट्रिक अपना के भी आप लोग अच्छे काफ़ी अच्छे नंबर ला सकते हैं। ये आपका अपना ही चैनल success2u, हमारा प्रयास यही रहता है कि आपको वो सारे क्वेश्चन ही बताएं जो आपके एग्जाम में आने की उम्मीद हो और काफ़ी हेल्प मिले आप सभी को। तो चलिए अभी मैं आपको इन सभी क्वेश्चन और बहुत सारे क्वेश्चन हैं और उसके उत्तर सहित मैं आपको एक पूरा बहुत ज़बरदस्त एक मतलब कि पीडीएफ बनाई है जो कि वो भी आपको मिलेगी, लेकिन कब मिलेगी, कैसे मिलेगी, ये भी हम आपको बाद में बताएँगे, लेकिन पहले क्वेश्चन देख लेते हैं कौन कौन से महत्वपूर्ण है। अगला कि पूंजी साख किसको सुगम बनाता है? तो पूंजी साख वो, साख जो है वो सुगम बनाता है व्यापार को, यानी बिजनेस को, वाणिज्य को, कृषि को, इसलिए सही जवाब डी होगा उपयुक्त में से सभी। तो पूंजी साख इन सभी को सुगम बनाता है, इसलिए सही जवाब डी होगा। अगला प्रश्न प्रस्तुत है, आप लोगों के समस्त ध्यान से सुनेंगे कि राष्ट्रीय आय से क्या मतलब है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न, ध्यान से सुनेंगे। राष्ट्रीय आय यानी कि नेशनल इनकम जिसको बोलते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब है एक राष्ट्र के नागरिकों की एक वर्ष की शुद्ध आय का योग को हम लोग राष्ट्रीय आय कहते हैं, ठीक है। तो ध्यान से फिर से सुन लीजिए, एक राष्ट्र के यानी एक देश के नागरिक की एक वर्ष की जो इनकम होती है उसकी शुद्ध आय का योग होता है राष्ट्रीय आय। प्रमुख प्रश्न होगा सी नंबर, ध्यान रखेंगे। प्रमुख जो प्रश्न है इसका उत्तर सी नंबर होगा। अगला है क्वेश्चन कि यदि हम जीएनपी मालूम है, यदि हमें जीएनपी मालूम है तो हम उस वर्ष का एनएनपी मालूम करने के लिए निम्न में से क्या करें। तो यदि हमको जीएनपी मालूम है तो हमको एनएनपी मालूम करने के लिए सिंपल सा है कि पूंजीगत ह्रास को घटाना होगा। सही जवाब इसका हो जाएगा बी नंबर, ध्यान रखेंगे सही जवाब कौन सा होगा, बी नंबर। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि राष्ट्रीय आय विश्लेषण के संबंध में नीचे दिए गए कथन या फिर कुछ कथन दिए गए हैं जिनमें से कौन सा सही है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें इसमें से जो सही होगा, ठीक है, वो होगा ऑप्शन नंबर, बहुत ही प्रमुख प्रश्न है, ध्यान रखेंगे, इसमें सही होगा डी नंबर, यानी कि दो तीन और चार ये दो है ना, ये दिए गए कथन जो है ना ये आपके राष्ट्रीय आय विश्लेषण के संबंध में है, यानी कि कौन सा, आ, दो तीन चार, यानी कि डी नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है, यानी कि यहाँ पर दो तीन चार जो ऑप्शन दिए गए हैं, मतलब कि दो ये वाला प्लस तीन प्लस ये, ये सब आपके किससे संबंधित है, राष्ट्रीय आय विश्लेषण के संबंध में है। अगला है कि निम्न में से कौन सा कथन गलत है। एक तो इनमें से एक कथन गलत है, वो कथन ध्यान से सुन लीजिएगा। वो कथन ये है कि राष्ट्रीय आय इक्वल सकल राष्ट्रीय उत्पादन, ये कथन जो गलत है, बाकी सभी सही हैं। अगला है कि निम्न में से कौन एन एन पी का अंग नहीं है। इनमें से जो एक एन एन पी का अंग नहीं वो आपको बताना है। तो इनमें से जो एक एन एन पी का अंग नहीं है वो है पूंजीगत ह्रास, सही जवाब सी होगा। अगला कि डॉट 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 मुद्रा को निष्क्रिय मुद्रा कहते हैं, जमीन में गड़ी या फिर संकुचित, ठीक है, संकुचित को या फिर बैंक में चालू खाते में जमा राशि को या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ध्यान रखेंगे डॉट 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 जो यहाँ पर भरा जाएगा वो भरा जाएगा जमीन में गड़ी मुद्रा को निष्क्रिय मुद्रा कहते हैं। सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये, ध्यान रखेंगे। अगला कि मुद्रा पूर्ति की नई अवधारणा में परंपरागत दृष्टिकोण में कौन सा संशोधन किया गया है। तो ध्यान रखेंगे इस प्रश्न का जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त में से सभी, क्योंकि ये सभी संशोधन किए गए हैं, समीपस्थ मुद्रा, व्यापारिक साख और मौद्रिक दायित्व, इसलिए सही जवाब इसका डी होगा, उपरोक्त में से सभी। अगला कि मुद्रा की राजकीय सिद्धांत की कमी कौन सी है? तो मुद्रा की राजकीय सिद्धांत की जो कमी है इन ऑप्शनों में से ध्यान रखेंगे वो है उक्त सभी, यानी कि इस ऑप्शनों में से जितने गए वो सभी के सभी मुद्रा की राजकीय सिद्धांत की कमी है। पहला, जनता का विश्वास ना होना, दूसरा, मुद्रा की मात्रा का अधिक प्रभावशाली होना, तीसरा, वस्तुओं के मूल्य नियंत्रण पर सरकार का सीमित प्रभाव। इसलिए सही जवाब डी होगा, उपरोक्त में से सभी। अगला कि सुखमय चक्रवर्ती कमेटी द्वारा मुद्रा पूर्ति की अवधारणा कब व्यक्त किया गया था, किस सन में व्यक्त किया गया था आपको बताना, तो ध्यान रखेंगे ये व्यक्त किया गया था उन्नीस सौ पचासी में। बी नंबर सही जवाब होगा, ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन प्रस्तुत है कि निम्नलिखित में से कौन सा व्यापारिक साख है, मतलब कौन सा एक व्यापारिक साख है इन ऑप्शनों में से, तो इनमें से जो व्यापारिक साख है वो सभी के सभी हैं, क्रेडिट कार्ड भी है और क्रेडिट कार्ड विभागीय भंडार साख भी है और कमर्शियल पेपर भी है, ट्रेवल साख भी है, इसलिए सही जवाब इसका उपरोक्त में से सभी होगा, डी नंबर, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, तो इनमें से जो दिए गए ऑप्शन में से सही कथन जो है वो सभी कथन सही हैं, इसलिए सही जवाब इसका डी होगा। अगला कि जनता की जमा राशियाँ रहती हैं कहाँ पर, तो जो पब्लिक होती है इसकी जमा जो राशियाँ होती हैं वो बैंक के पास जनता की चालू जमाएँ होती है, बैंक रिजर्व बैंक के पास जमा राशियाँ होती है, इसलिए सही जवाब इसका हो जाएगा सी नंबर, क्योंकि ये दोनों सही जवाब है, ठीक है। अगला कि जनता के पास चलन मुद्रा में आते हैं क्या, तो जनता के पास जो आम पब्लिक है, आप हम हैं, इसमें जनता के पास जो चलन मुद्रा में रुपये हैं वो आते हैं चलन में पत्र मुद्रा, चलन में एक रुपये के नोट, चलन में छोटे सिक्के, इसलिए सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ध्यान रखेंगे सही जवाब डी होगा। अगला कि मुद्रा की पूर्ति के स्रोत कौन से हैं, तो मुद्रा के पूर्ति के जो स्रोत हैं वो सभी चीज़ें हैं, सरकार भी, व्यापारिक बैंक भी, केंद्रीय बैंक भी, इसलिए सही जवाब डी होगा, ध्यान रखेंगे। प्रमुख प्रश्न ये भी आपके एग्जाम के लिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न अगला कि निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य सही नहीं है, मतलब इन ऑप्शन में से, हालांकि क्वेश्चन आएगा नहीं, आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं, लेकिन जो सही नहीं है वो डी नंबर है। अगला कि मुद्रा की पूर्ति की नई अवधारणा अपेक्षाकृत अधिक होती है किसमें, तो ध्यान रखेंगे मुद्रा की पूर्ति, मुद्रा की पूर्ति की नई अवधारणा अपेक्षाकृत व्यापक अधिक है, सही जवाब इसका ए नंबर होगा, ध्यान रखेंगे, प्रमुख प्रश्न ये भी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कौन सा है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि एक मिनट, प्रश्न एक मुद्रा वही है जिसके चारों ओर अर्थ विज्ञान चक्कर लगाता है, ये कथन कौन से विद्वान का है, तो ये कथन प्रमुख विद्वान मार्शल का, बी नंबर सही जवाब होगा। अगला कि मुद्रा से मनुष्य उपभोक्ता के रूप में अपनी क्रय शक्ति का सामान्यीकरण कर सकता है और अपने अधिकतम अनुकूल बैठने वाले ढंग से समाज पर अपने अधिकार प्रकट कर सकता है, ये उक्त कथन कौन से विद्वान का है, तो ये जो कथन है, ये जो लाइन है रॉबर्टसन ने कही है, बी नंबर सही जवाब होगा, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि आधुनिक जगत में उद्योग पूर्णतया मुद्रा के वस्त्र में लिपटा है, ये कथन कौन से विद्वान का है, तो ये जो कथन है प्रमुख विद्वान प्रोफेसर बीगू का है, सही जवाब इसका डी नंबर हो जाएगा। अगला कि लगभग सभी बड़े राजनीतिक प्रश्न और अंतर्राष्ट्रीय जटिलताएँ मुद्रा मानक पर ही टिकी हैं, ये कथन कौन से विद्वान ने कहा है? तो ये कथन जो है या फिर जो लाइन है प्रमुख विद्वान प्रोफेसर डेविन पोर्ट के द्वारा कही गई है, सी नंबर इसका सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। और अगला प्रश्न प्रस्तुत है आप लोगों के समस्त की, यह कहाँ लिखा है कि पैसे का मोह ही सब बुराइयों की जड़ है? तो ये जो बात है प्रमुख विद्वान ने लिखी है कि पैसे का मोह ही सब बुराइयों की जड़ है। तो ध्यान रखेंगे इस प्रश्न का जो सही जवाब हो जाएगा ये आपको बताना है, ठीक है। चलिए कमेंट सेक्शन में बताइए, ठीक है, ये कहाँ लिखा है। तो ध्यान रखेंगे इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, बाइबल में लिखा है, डी नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि मुद्रा वही है जो मुद्रा का कार्य करती है, मुद्रा वही है जो मुद्रा का कार्य करती है, ये जो लाइन है प्रमुख विद्वान के द्वारा कही गई है, उस प्रमुख विद्वान का नाम है हॉर, ठीक है, हॉर्टले, सही जवाब डी होगा। अगला प्रश्न है कि money in a theory of finance नामक ग्रंथ के लेखक कौन है? तो money in a theory of finance जो नामक ग्रंथ है, जो पुस्तक है, इसके जो लेखक हैं वो गुली एवं शाह हैं, सही जवाब ये होगा, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि निम्नलिखित में से कौन सा मुद्रा का कार्य नहीं है? तो इन ऑप्शनों में से एक जो है वो मुद्रा का कार्य नहीं है, बाकी सभी हैं। तो मुद्रा का कार्य जो नहीं है वो इनमें से कोई भी नहीं है, इसलिए सही जवाब उक्त में से सभी होगा, ध्यान रखेंगे। अगला है कि प्रोफेसर डेविड, प्रोफेसर डेविड किन, किनले के अनुसार मुद्रा के आकस्मिक कार्य कौन सा है? तो ध्यान रखेंगे, प्रमुख प्रश्न है, सही जवाब इसका हो जाएगा, बताइए कमेंट सेक्शन में अगर आपको मालूम है तो, ठीक है। तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त में से सभी, क्योंकि प्रोफेसर डेविड किनले के अनुसार मुद्रा के आकस्मिक जो कार्य हैं वो पहला है सामाजिक आय का वितरण, और दूसरा है साठा प्रणाली का आधार, तीसरा है राष्ट्रीय आय को मापना, इसलिए सही जवाब डी होगा, उपरोक्त में से सभी। अगला है कि विशिष्टीकरण पर आधारित वर्तमान आर्थिक जीवन मुद्रा के बिना संभव नहीं होगा, ये कथन कौन से विद्वान ने कहा है? तो विशिष्टीकरण का, विशिष्टीकरण पर आधारित वर्तमान यानी करंट समय का जो आर्थिक जीवन है मुद्रा के बिना संभव नहीं होगा, ये बात है जो प्रमुख विद्वान के द्वारा कही गई, उनका नाम है बेनहम, ठीक है, ओके। तो ये काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन, ध्यान रखेंगे। तो आज की इस वीडियो में मैंने आपको करीब करीब 50 से 55 60 क्वेश्चन बताएं, बाकी के हमारे पास 50 क्वेश्चन 60 क्वेश्चन की और पीडीएफ है, मतलब कुल मिला के 100 क्वेश्चन की पीडीएफ हमारे पास उपलब्ध है। अगर आपको ये 100 क्वेश्चन आंसर की पीडीएफ चाहिए तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम व्हाट्सअप का लिंक दिया गया है, तो दोनों से ज्वाइन हो सकते हैं। व्हाट्सअप ग्रुप पे जब ज्वाइन होंगे, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दी गई है तो उसके नीचे आपको जैसे व्हाट्सअप ग्रुप पे क्लिक करेंगे तो आप हमारे ग्रुप से ज्वाइन हो जाएंगे। उसके बाद एडमिन का एक ऑप्शन दिखेगा, ठीक है, जैसे इसके नीचे जैसे व्हाट्सअप ज्वाइन होंगे एडमिन का ऑप्शन दिखेगा, क्योंकि उस पर आप मैसेज नहीं सेंड करते ग्रुप पे, ठीक है। एडमिन पे जैसे क्लिक करें, क्लिक करने के बाद हमारा नंबर शो होने लगे, मतलब कि हमारा नंबर शो होने लगेगा, चैटिंग के लिए आ जाएगा व्हाट्सएप पे, तो उस पर आप लोग लिख दीजिएगा कि सर हमें BA second semester MCQ का जो अर्थशास्त्र की पीडीएफ है वो सेंड कर दीजिएगा, तो हम आपको तुरंत के तुरंत सेंड कर देंगे। तो ये प्रोसेस करके आप ये पीडीएफ ले सकते हैं और अपने अपने एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं। हम ये नहीं कहेंगे कि सारे के सारे क्वेश्चन यही में से आएंगे, लेकिन कुछ क्वेश्चन जरूर आपको आपकी परीक्षा में इसमें से देखने को मिलेंगे। आपकी हेल्प थोड़ी बहुत हो ही जाएगी। और एक मैं आपको ट्रिक बता दे रहा हूँ, जैसे कि जिस भी प्रश्न का उत्तर माल तो आपको जिस भी प्रश्न का उत्तर नहीं मालूम होगा तो सिंपल सा आपको लास्ट वाला ही आपको लास्ट वाला ही ऑप्शन सेलेक्ट करना है। जैसे इस प्रश्न का उत्तर नहीं मालूम है तो सिंपल सा एक ट्रिक है, मैं आपको बता दे रहा हूँ। इस प्रश्न का उत्तर मान लीजिए आपको नहीं मालूम है तो आपको लास्ट वाला ही सेलेक्ट कर देना है, डी नंबर। हो सकता है कि आ बा सा दा हो, हो सकता है डी हो, लास्ट वाला ही ऑप्शन कुल मिला के सेलेक्ट करना है। उपयुक्त में से सभी हो सकता है, उपयुक्त में से कोई नहीं हो सकता, इनमें से कोई नहीं हो सकता, तो यही आपको सिलेक्ट करना है, इस बात को ध्यान रखना है, ठीक है। तो इस प्रकार आप लोग ये ट्रिक आजमा सकते हैं। बाकी सभी प्रश्नों का उत्तर देकर आएँ, कोई छोड़कर मत आए, क्योंकि किसी भी प्रकार की कोई माइनस मार्किंग नहीं है। ये आपका अपना ही चैनल success2u है, तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं एक और नई वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।